Income tax की इस क्लास नंबर फाइव में हम HRA से रिलेटेड जितनी भी प्रैक्टिकल प्रॉब्लम्स आती हैं उन सबको रिजॉल्व करेंगे। जैसे HRA की कैलकुलेशन कैसे करनी है, अगर पेरेंट्स के घर में रहते हैं तो HRA का बेनिफिट कैसे ले सकते हैं, अगर HRA के साथ साथ होम लोन का भी बेनिफिट लेना है तो कब मिल सकता है, फॉर्म 16 में अगर HRA मेंशन नहीं है तो किस कंडीशन में हम HRA का exemption क्लेम कर सकते हैं, और अगर HRA मिलता ही नहीं है लेकिन रेंट पे रहते हैं तो कैसे उसकी डिडक्शन क्लेम करेंगे। ये सारे क्वेश्चंस हम आज के वीडियो में रिजॉल्व करेंगे। और आज का सेशन हम लेके आए हैं ClearTax के साथ, जहां पर आप बड़े अमेजिंग फीचर्स के साथ income tax return खुद फाइल कर सकते हैं फ्री में, जिसके लिए आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां से एक्सेस कर सकते हैं। और एक छोटी सी इंपॉर्टेंट बात, अगर आप हमारे income tax course में इंटरेस्टेड हैं तो सिक्स मंथ्स का ये कोर्स है और सिर्फ चार सौ निन्यानवे रुपये का कोर्स है, जिसमें income tax से रिलेटेड जितनी भी वीडियोस होंगी YouTube पे तो फ्री में सबके लिए अवेलेबल होगी। तो Chartered Wisdom को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन दबाइए। लेकिन अगर आप इस कोर्स में रजिस्टर करते हैं तो छः महीने तक हर संडे के दिन आपको लाइव क्लास में जुड़ने का मौका मिलेगा, जहां पर आप अपनी कोई भी डाउट आप पूछ सकते हैं और हम अलग-अलग टॉपिक्स के ऊपर डिस्कशन करते हैं, क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करते हैं, आपको income tax के नोट्स प्रोवाइड करते हैं और छः महीने के बाद आप एग्ज़ाम में अपीयर हो सकते हैं और उसे पास करके इस income tax course का पासिंग सर्टिफिकेट पा सकते हैं, और ये सब चार सौ निन्यानवे रुपये की फ़ी पर। तो आइए शुरू करते हैं आज की वीडियो। आ, सबसे पहले हम ये देखते हैं कि भाई HRA होता क्या है। HRA का मतलब होता है House Rent Allowance. देखिए ये उन लोगों को मिलता है जो एम्प्लॉय हैं। अब इसे दो तरीके से बेनिफिट मिल सकता है। एक मिल सकता है मॉनेटरी बेनिफिट, जो कि HRA की फॉर्म में मिलता है कि भाई एम्प्लॉय है वो किसी घर में रहता है और उस घर पे वो रेंट पे करता है। तो एम्प्लॉयर क्या होता है, अब वो अच्छा बेशक वो एम्प्लॉयर को मतलब नहीं, वो एम्प्लॉय अपने घर पे रहता है, किराए के घर पे रहता है, कितना रेंट पे करता है। एम्प्लॉयर कहता है भाई आप कहीं भी रहो, मैं आपको लेट से पाँच हज़ार रुपये पर मंथ मैं आपको पे करूँगा आपके Rent Allowance के तौर पे। अब आप एक्चुअल में रेंट आप दस हज़ार पे करो कि दो हज़ार पे करो कि ना पे करो, डज नॉट मैटर, आपकी सैलरी का हिस्सा होगा पाँच हज़ार रुपये पर मंथ। इसे कहते हैं House Rent Allowance. दूसरा तरीका क्या हो सकता है बेनिफिट प्रोवाइड करने का, जो कि परक्विजिट की फॉर्म में हो सकता है, जिसे हम कहते हैं रेंट फ्री एकोमोडेशन। क्या कहते हैं? रेंट फ्री एकोमोडेशन। यानी कि एम्प्लॉयर ने कहा एम्प्लॉय को कि भाई आप मेरे घर पर रह लो, या फिर एम्प्लॉयर ने एक गेस्ट हाउस दे दिया एम्प्लॉय को। कई जगह होता है ना, कंपनीज अपने एम्प्लॉयज़ को प्रोवाइड करती है रहने के लिए घर, या फिर गवर्नमेंट प्रोवाइड करती है अपने एम्प्लॉयज़ को, जैसे आर्मी के क्वार्टर्स होते हैं। तो ये सब रेंट फ्री एकोमोडेशन का हिस्सा है जो कि टैक्सेबल होता है, और कितना टैक्सेबल होता है वो हम परक्विजिट वाली वीडियो में देखेंगे। लेकिन यहाँ पर क्या होगा, रहने के लिए घर दे दिया।
अलाउंस नहीं दिया, रहने के लिए घर दे दिया या फिर सस्ते में घर दे दिया कि मान लेते हैं उस गेस्ट हाउस का जो किराया है वो लेट से दस हज़ार रुपये है, लेकिन एम्प्लॉयर ने कहा एम्प्लॉय को कि आप किराया सिर्फ तीन हज़ार रुपये दो, बाकी का जो सात हज़ार है वो एम्प्लॉयर बियर करेगा, तो ये सात हज़ार रुपये परक्विजिट हो गया। तो इस तरीके से एम्प्लॉय को एकोमोडेशन का बेनिफिट दिया जाता है। हम जो बात कर रहे हैं वो मोनेटरी बेनिफिट की बात कर रहे हैं जो कि है House Rent Allowance. अब इसका कुछ पार्ट एग्जेम्प्ट हो सकता है, अब कैसे एग्जेम्प्ट होगा उसे देखते हैं। अब एक सेक्शन है जो कि सेक्शन है टेन टेन थर्टीन ए। अच्छा, income tax में जो Section 10 है वो exemption के बारे में बात करता है। क्या होती है exemption? और एक सेक्शन है एट्टी डबल जी, वो बात करता है डिडक्शन के बारे में, यानी कि जब अगर कोई एम्प्लॉय है उसे बेनिफिट नहीं मिलता है House Rent Allowance का तो डिडक्शन क्लेम कर सकता है Section एट्टी डबल जी के अंदर। अब exemption क्या होती है, डिडक्शन क्या होती है, इसके ऊपर हमने अपनी लास्ट वीडियो में डिस्कस किया था। Exemption, डिडक्शन, रिबेट, रिलीफ, हर एक चीज़ को अच्छे से समझा था। तो हम अब सबसे पहले बात करते हैं कि Section thirteen, ten thirteen A में कितना exemption मिलेगा। Exemption का मतलब HRA का वो हिस्सा, HRA के बेसिकली दो हिस्से हो सकते हैं, एक हिस्सा जो कि टैक्सेबल है और एक हिस्सा जो कि एग्जेम्प्ट है, यानी कि टैक्स फ्री है, उसके ऊपर टैक्स नहीं लगेगा। तो इसके पीछे कंडीशंस क्या-क्या है वो देख लेते हैं। तो सबसे पहले कहा गया कि इन सब में से, इन चारों में से जो भी लीस्ट अमाउंट होगी उतना एग्जेम्प्ट होगा HRA। तो ये बताता है Section 10 13A। Section 10 के अंदर सारी exemption दे रखी है कि आपको एक्चुअल HRA कितना मिला है। ये एनुअली अब बात कर रहे हैं, एनुअल बेसिस पे। एनुअल बेसिस पे टोटल जितना भी HRA मिला है वो rent paid minus ten percent of salary. और सैलरी का मतलब यहाँ पर क्या है? सैलरी का मतलब है यहाँ पर बेसिक सैलरी जो कि हर महीने सेम रहती है, और डियरनेस अलाउंस जिसे कहते हैं डीए, इन दोनों को ऐड कर देंगे। अगर कोई परक्विजिट मिला है उसको यहाँ पर सैलरी में इंक्लूड नहीं करेंगे। तो एक्चुअल HRA जितना हमें मिला है वो rent paid minus ten percent of salary. मान लेते हैं HRA हमें मिलता है, जैसे हमने कहा पाँच हजार रुपये पर मंथ मिलता है, तो एक्चुअल HRA पूरे साल का कितना हो गया, सिक्सटी थाउजेंड रुपीज। और लेट से जो एम्प्लॉय की सैलरी है उसकी जो बेसिक सैलरी है और डीए है वो दोनों मिला के एनुअली, मतलब एक साल का मान लेते हैं वो है पाँच लाख रुपए। पाँच लाख रुपए क्या है, बेसिक प्लस डीए।
तो एम्प्लॉय को HRA का exemption तभी मिलेगा जब वो रेंट पर रहता है, एक्चुअल में रेंट पे करता है। तो मान लेते हैं वो रेंट पे करता है, कितना रेंट पे करता है, लेट से वो रेंट पे करता है छः हज़ार रुपये, तो छः हज़ार रुपये वो रेंट पे करता है एक महीने का, तो साल का कितना पे करता है, सेवेंटी टू थाउजेंड रुपीज़। तो सेकंड वाले में क्या अमाउंट आएगी, seven rent paid seventy two thousand rupees minus में ten percent of salary. Salary कितना है, पाँच लाख रुपए, और पाँच लाख रुपए का टेन परसेंट कितना होगा, पचास हज़ार रुपये। इसको माइनस कर देंगे तो कितना अमाउंट आएगा, ट्वेंटी टू थाउजेंड रुपीज़। ये अमाउंट आएगी हमारी सेकंड वाले कॉलम में। अब इसके बाद जो थर्ड है वो ये है कि 50% ऑफ बेसिक सैलरी अगर एम्प्लॉय मेट्रो सिटी में रहता है रेंट पे। मेट्रो सिटी का मतलब क्या होता है, मेट्रो सिटी का मतलब होता है दिल्ली या कोलकाता या फिर चेन्नई और मुंबई। अगर इन चार शहरों में रहता है या इन चारों में से किसी भी शहरों में रहता है तो 50% ऑफ बेसिक सैलरी मान लेंगे। तो उसकी सैलरी कितनी थी यहाँ पर, और यहाँ पर बेसिक के साथ साथ हम डीए भी इंक्लूड करते हैं। तो उसकी सैलरी कितनी थी, बेसिक और डीए पाँच लाख थी, तो पाँच लाख का फिफ्टी परसेंट कितना हो गया, ढाई लाख रुपए। अगर वो मेट्रो सिटी में रहता है तो इन तीनों में से जो भी लोअर अमाउंट होगी, लोअर अमाउंट कौन सी है, ये है, तो इतना exemption मिलेगा एम्प्लॉय को HRA का। तो उसे टोटल HRA कितना मिला था, टोटल HRA उसे मिला था सिक्सटी थाउजेंड रुपीज़, जिसमें से ये जो बाईस हज़ार रुपये ये एग्जेम्प्ट हो जाएगा, और बाकी जो बचेगा, बाकी कितना बचेगा, I think thirty eight thousand बचेगा, तो ये थर्टी एट थाउजेंड टैक्सेबल होगा और ट्वेंटी टू थाउजेंड के ऊपर टैक्स नहीं लगेगा। लेकिन अगर एम्प्लॉय मेट्रो सिटी में नहीं रहता है, इन चार शहरों के अलावा किसी और शहरों में रहता है, तो सैलरी का हम फोर्टी परसेंट काउंट करेंगे। तो पाँच लाख का फोर्टी परसेंट आई थिंक दो लाख होगा, और तब भी जो हमारी लीस्ट अमाउंट है वो बाईस हज़ार रुपये है, और तब भी हमें बाईस हज़ार रुपये का ही HRA का exemption मिलेगा। तो ये तो बेसिक कैलकुलेशन है कि हम कितना HRA exemption को क्लेम करें। अब प्रैक्टिकल प्रॉब्लम्स क्या आती हैं, ठीक है, प्रैक्टिकल प्रॉब्लम्स ये आती है, सबसे नंबर वन कंडीशन ये है कि एम्प्लॉय रेंट पर रहना चाहिए, राइट। अब दो चीज़ें हो सकती है, मान लेते हैं कि एम्प्लॉय का जो घर है वो दिल्ली और लेट से जयपुर का हम एग्जांपल ले लेते हैं। जयपुर में उसका खुद का घर है ओन, यानी कि वो घर का खुद मालिक है, लेकिन जॉब करने के लिए वो दिल्ली आया और दिल्ली में रहता है रेंट पर, और यहाँ पर वो रेंट पे करता है और यहाँ पर उसको HRA मिलता है। तो क्या वो इस HRA का exemption क्लेम कर सकता है? तो आंसर इज बिल्कुल कर सकता है, क्योंकि वो एक्चुअल में रेंट पे कर रहा है। लेकिन ये उसकी जयपुर वाली जो प्रॉपर्टी है ना, फिर ये उसे जब हाउस प्रॉपर्टी की इनकम में दिखाएगा तो इसे सेल्फ एक्वायर्ड प्रॉपर्टी नहीं दिखा सकता, क्योंकि यहाँ पर वो रहता नहीं है, तो यहाँ पर इसे डीम्ड लेट आउट मान लिया जाता है।
हाँ, लेकिन अगर इस प्रॉपर्टी के ऊपर अगर वो होम लोन पे कर रहा है, होम लोन पर जो भी इंटरेस्ट पे कर रहा है, तो उसका डिडक्शन उसे मिलेगा। सेक्शन 24 बी के अंदर I think interest on home loan का डिडक्शन उसे मिलेगा। तो वो होम लोन का डिडक्शन भी ले सकता है और HRA का बेनिफिट भी ले सकता है, दोनों बेनिफिट उसके मिलेंगे। लेकिन ये वाली जो प्रॉपर्टी होगी इसे सेल्फ एक्वायर्ड, जब हम हाउस प्रॉपर्टी करेंगे तो हम समझेंगे प्रॉपर्टी दो तरीके की होती है। एक होती है सेल्फ एक्वायर्ड प्रॉपर्टी, यानी कि जिस पे आप खुद रहते हैं, जो रेंट पे नहीं दे रखी है। एक होती है जिसे मान लिया जाता है कि लेट आउट है, तो जब आप किराए पे दे देते हैं तो उसे हम लेट आउट प्रॉपर्टी मान लेते हैं, और अगर वो खुद रेंट पे रहता है किसी और शहर में तो इस प्रॉपर्टी को हम सेल्फ एक्वायर्ड प्रॉपर्टी नहीं मान सकते। एक तो ये चीज़ क्लियर हुई। लेकिन अगर मान लेते हैं जो एम्प्लॉय है वो अपने पेरेंट्स के साथ रहता है रेंट पे, मतलब उनके साथ घर पे रहता है, और पेरेंट्स के घर पे रहता है, घर का ओनर कौन है, उसके पेरेंट्स है, फादर या मदर कोई भी हो सकते हैं। तो वो क्या कर सकता है, अगर उसे HRA मिलता है और वो HRA का exemption क्लेम करना चाहता है तो पेरेंट के साथ एक रेंट एग्रीमेंट या यानी कि लीज एग्रीमेंट बना सकता है और उस रेंट एग्रीमेंट में डिसाइड कर सकता है कि भाई वो कितना रेंट पे कर रहा है और अपनी सैलरी का कुछ हिस्सा, वैसे भी जो अगर वो एम्प्लॉय होगा अपने पेरेंट्स को कुछ तो पे करता होगा, घर में कुछ तो अमाउंट देता ही होगा, तो उस अमाउंट को बैंक के थ्रू दे सकता है और उसे एज अ रेंट ट्रीट कर सकता है। तो पेरेंट्स को पैसे तो वैसे भी उसने देने ही थे, साथ में उसे exemption भी मिल जाएगी HRA की। तो ये डबल बेनिफिट है जो कि टैक्स प्लानिंग कर सकता है। अगर कोई एम्प्लॉय अपने पेरेंट्स के घर में रहता है और HRA मिलता है तो बस अपने पेरेंट्स के साथ रेंट एग्रीमेंट बना ले और पेरेंट्स को उस रेंट एग्रीमेंट के हिसाब से हर महीने अमाउंट अपनी सैलरी का कुछ पे करते रहे और HRA का exemption क्लेम करते रहेंगे। लेकिन एक चीज़ हमें ये ध्यान में रखनी है कि अगर जो एम्प्लॉय है वो अगर रेंट जो पे करता है एक साल में और वो टोटल जो रेंट पे करता है if it is more than one lakh rupees, अगर एक साल में जो टोटल रेंट पे किया जा रहा है अगर वो एक लाख रुपए से ज़्यादा का रेंट पे करता है तो उस टाइम पे जो landlord है, landlord को अपना PAN नंबर उसमें देना पड़ेगा। तो अगर landlord का PAN नंबर मेंशन नहीं किया है तो HRA का exemption नहीं मिलेगा अगर टोटल जो हम रेंट पे करते हैं एक साल में एक लाख रुपए से ज़्यादा है। लेकिन अगर ऐसा भी तो हो सकता है कि landlord का PAN नंबर है ही नहीं, तो उस केस में क्या करना पड़ेगा, landlord की तरफ से एक declaration फाइल करनी पड़ेगी और उस declaration में ये मेंशन किया जाएगा कि landlord अंडरटेकिंग देगा कि उसके पास PAN नंबर नहीं है और उसने जो प्रॉपर्टी है वो एम्प्लॉय को रेंट पे दे रखी है और जो भी उसका रेंट है वो दिखाना पड़ेगा।
अच्छा, एक चीज़ और है कि कई बार ऐसा भी होता है कि लोग HRA अपनी मर्ज़ी से डाल देते हैं, तो अगर असेसिंग ऑफिसर को लगता है तो वो चेक कर सकते हैं आपकी रेंट रिसीट, एम्प्लॉय से बोल सकते हैं कि भाई आप अपनी रेंट रिसीट दिखाओ, और उस बेसिस पे फिर वो डिसाइड करेंगे। तो बेसिक चीज़ अभी हमें जो समझ में आई, अगर एम्प्लॉय 1 लाख रुपए से ज़्यादा का रेंट पे करता है तो landlord का PAN नंबर मेंशन करना मैंडेटरी है। अगर landlord का PAN नंबर नहीं है तो landlord की तरफ से declaration फाइल करना मैंडेटरी है, अदरवाइज उसे HRA का exemption का बेनिफिट नहीं मिलेगा। लेकिन अगर अब HRA क्लेम किस बेस पे किया जाता है, देखिए एम्प्लॉयर जो होता है वो फॉर्म 16 फाइल करता है। फॉर्म 16 क्या होता है? बेसिकली TDS का सर्टिफिकेट होता है। जब एम्प्लॉयर एम्प्लॉय का TDS डिडक्ट करता है तो एम्प्लॉय को फॉर्म 16 इशू करता है और उसको बताता है कि भाई आप उसने आपका TDS डिडक्ट किया और कैसे कैसे डिडक्ट किया है, जो भी कैलकुलेशन है वो उसमें रिपोर्ट करता है। अगर एम्प्लॉय के अलावा किसी और पर्सन का TDS डिडक्ट किया जाता है, किसी कॉन्ट्रैक्टर का हम TDS डिडक्ट करते हैं या फिर फ्रीलांसर है, कोई प्रोफेशनल सर्विस प्रोवाइडर है, और बाकी केसेस में फॉर्म 16A इशू किया जाता है। तो एम्प्लॉय के केस में फॉर्म 16 इशू किया जाएगा और आमतौर पे फॉर्म 16 के अंदर HRA मेंशन होता है और उसी बेस पे हम HRA की कैलकुलेशन करते हैं। लेकिन अगर फॉर्म 16 में HRA मेंशन नहीं है तो एम्प्लॉय क्या करेगा? तो एम्प्लॉय के पास दो ऑप्शन है। अगर एम्प्लॉय को सैलरी स्लिप मिलती है तो जो, और सैलरी स्लिप ऐसी नहीं, वो ऑथराइज्ड होनी चाहिए एम्प्लॉयर की तरफ से, या फिर हम एम्प्लॉयमेंट का कॉन्ट्रैक्ट देखेंगे और उस एम्प्लॉयमेंट कॉन्ट्रैक्ट में अगर सैलरी स्ट्रक्चर मेंशन है और उस सैलरी स्ट्रक्चर में HRA का जिक्र है तो उस बेस पे फिर हम HRA की exemption क्लेम कर सकते हैं। लेकिन अगर फॉर्म 16 में भी मेंशन नहीं है, सैलरी स्लिप में भी नहीं है, एम्प्लॉयमेंट कॉन्ट्रैक्ट में भी नहीं है, तो HRA का बेनिफिट नहीं ले सकते। लेकिन अगर रेंट पे करते हैं फिर डिडक्शन तो हम क्लेम कर सकते हैं, लेकिन उसके लिए जो हमारे पास सेक्शन है वो सेक्शन एट्टी डबल जी है। लेकिन यहाँ पर जो डिडक्शन मिलती है उसके लिए कुछ कंडीशंस हैं जो हमें सेटिस्फाई करनी पड़ेगी। टी डबल जी है उन लोगों के लिए जो रेंट पर रहते हैं लेकिन उन्हें HRA का exemption नहीं मिलता। यहाँ पर मैं बात कर रहा हूँ exemption नहीं मिलता, हो सकता है HRA मिलता हो लेकिन उन्होंने exemption क्लेम नहीं किया क्योंकि उनको लगता है अगर exemption क्लेम करेंगे तो कम बेनिफिट मिलेगा। तो जैसे हमने पिछला वाला केस देखा था, उसमें सिर्फ 22,000 रुपीज़ का उसे HRA का exemption मिल रहा था। लेकिन अगर वो चाहता है कि रेंट वो ज़्यादा पे करता है और उसका जो बेनिफिट है वो चाहता है कि सेक्शन एटी डबल जी के अंदर ज़्यादा मिल सकता है, तो उसके पास ऑप्शन है। लेकिन अगर HRA का exemption ले लिया है तो एटी डबल जी के अंदर बेनिफिट क्लेम नहीं कर सकते। और ऐसे भी लोग जो एम्प्लॉय नहीं है, जो सेल्फ एम्प्लॉयड है, लेकिन रेंट पे तो वो भी रहते हैं, तो वो कैसे HRA का बेनिफिट ले सकते हैं। तो इसकी जो इसमें भी वही कंडीशंस हैं कि पाँच हज़ार रुपये पर मंथ मैक्सिमम है जो आपको HRA मिल सकता है। तो मैक्सिमम जो डिडक्शन इसके अंदर हो सकती है वो सिक्सटी थाउजेंड रुपीज़ एक साल की डिडक्शन हो सकती है, उससे ज़्यादा हो ही नहीं सकती। लेकिन HRA में ऐसा कोई लिमिट नहीं थी, वो आपकी सैलरी और HRA की कैलकुलेशन पर डिपेंड करता है। और 25% ऑफ एडजस्टेड टोटल इनकम, ये एडजस्टेड टोटल इनकम क्या होती है? आपकी जो भी ग्रॉस टोटल इनकम है उसमें आप कैपिटल गेन्स को इंक्लूड मत करिए, उसमें डिडक्शंस को इंक्लूड मत करिए, जो अमाउंट आती है उसे कहते हैं adjusted total income. Adjusted total income है सिर्फ सैलरी की इनकम नहीं, आपकी हाउस प्रॉपर्टी की इनकम है, बिजनेस की इनकम है, अगर कोई सेल्फ एम्प्लॉयड है, यानी कि सारी इनकम इंक्लूड करेंगे, कैपिटल गेन को छोड़ देंगे, डिडक्शन को छोड़ देंगे। तो जो इनकम आएगी वो कहेगी एडजस्टेड टोटल इनकम का 25% या जितना भी आप rent पे कर रहे हैं, तो rent पेड माइनस में 10% पहले हम सैलरी का करते थे और यहाँ पर एडजस्टेड टोटल इनकम का 10% माइनस कर देंगे, जो भी लोअर अमाउंट आएगी वो डिडक्शन हम क्लेम कर सकते हैं सेक्शन एटी डबल जी के अंदर। I hope आपको HRA से रिलेटेड और सेक्शन एटी डबल जी की कैलकुलेशन समझ में आई होगी। अगर फिर भी आपकी कोई क्वेरी है तो आप हमें ईमेल कर सकते हैं या आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, और Chartered Wisdom को सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल आइकन दबाएं जिससे आपको इस तरीके की वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे।